कुंडली का third house house of communication होता है। तीसरा भाव व्यक्ति के पराक्रम को, साहस को, बाहुबल को दिखाता है। संवाद शैली व्यक्ति की जो है वो 3rd house से देखी जाती है। और 3rd house जो वो कुंडली का है उस पर दो ग्रहों का आधिपत्य होता है। मंगल जो है वो 3rd house के कारक ग्रह हैं और काल पुरुष की कुंडली के हिसाब से जो मिथुन राशि पड़ती है वो वहाँ पर बुध का भी प्रभाव 3rd house में आ जाता है। तो मंगल अगर कुंडली में खराब स्थिति में है, बुध की स्थिति अच्छी नहीं है, तो देखा गया है कि व्यक्ति का जो कम्युनिकेशन है वो बहुत अत्यंत ही ख़राब हो जाता है। एक से ज़्यादा पाप ग्रह अगर 3rd house में आ जाए, किसी पाप योग का निर्माण हो रहा हो, तो व्यक्ति की वाणी समय समय पे ख़राब होती है, उसके चलते उसके रिश्ते भी ख़राब हो जाते हैं। व्यक्ति अपने बाहुबल का दुरुपयोग करता हुआ गलत शब्दों का प्रयोग करता है, ऊंची आवाज़ में बात करने के साथ साथ मारपीट पर भी उतर जाता है, व्यक्ति अपना आपा खो देता है। वो सब चीज़ें उसके ख़राब कम्युनिकेशन यानी अफ्लिक्टेड जो 3rd house है उसकी वजह से देखने में आती हैं। तो जीवन की कठिनाइयों से अगर बचना है तो अपना कम्युनिकेशन यानी कुंडली के 3rd house पर ज़रूर फोकस करना चाहिए। और 3rd house का जो है आज के समय में बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल है, क्योंकि आज की डिजिटल दुनिया में कम्युनिकेशन एक ऐसी चीज़ है जहाँ पर आप दो लोग एक साथ कनेक्ट हो सकते हैं, बहुत अच्छे से रिश्ते निभा सकते हैं। वहीं दो लोगों के रिश्तों को ख़राब करने में भी कम्युनिकेशन ही जो है वो एक ख़राब कम्युनिकेशन ही जो है वो ज़िम्मेदार होता है। तो मुख्य रूप से आपको अपनी लग्न कुंडली के हिसाब से 3rd house का जो स्वामित्व लिए हुए है, जो लॉर्डशिप लिए हुए हैं, उस ग्रह के उपाय तो करने ही चाहिए अगर वो अफ्लिक्शन में है, लेकिन मंगल और बुध पे ज़रूर फोकस करना चाहिए। मंगल आपकी एनर्जी है, आपकी ऊर्जा है, आपका साहस है, बुध आपकी वाणी है। तो बुध और मंगल से जुड़े हुए जो पाठ पूजा है, दान पुण्य वगैरह जो है व्यक्ति को समय समय पे करने चाहिए।